नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आप सभी का स्वागत है। प्रदेश में मच्छरों का आतंक थमने का नाम ही नहीं ले रहा। सरकार के लाख कोशिशों के बाद भी डेंगू का आंकड़ा लगातार बढ़ रहा है। Madhya Pradesh में डेंगू मरीजों की कुल संख्या 6070 पहुंच गई है। अब तक इसके इलाज के लिए करीब चौंतीस हजार सड़सठ मरीजों को अस्पताल में भर्ती होने की नौबत आई थी। वर्तमान में 221 मरीजों का इलाज अस्पतालों में जारी है। कुल 3130 मरीज रिकवर हो चुके हैं। सरकार द्वारा डेंगू जागरूकता के लिए चलाया जा रहा अभियान भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाया। यही वजह है कि प्रदेश में 6000 से ज़्यादा मरीज हो गए। पहले नंबर पर मंदसौर बना हुआ है, यहाँ कुल मरीजों की संख्या 1100 है। दूसरे नंबर पर जबलपुर है, यहाँ छह सौ छियासठ मरीज हैं। वहीं इंदौर में चार सौ छियासठ मरीज हैं, जबकि उज्जैन में 409 मरीज मिले हैं। उज्जैन में अक्टूबर में ही अब तक केस के सबसे ज़्यादा उनासी मरीज मिले थे। डेंगू मरीजों की संख्या के मामले में रतलाम तीन सौ इक्यानवे, भोपाल तीन सौ नब्बे, ग्वालियर तीन सौ आठ, नीमच दो सौ चौंसठ, छिंदवाड़ा दो सौ उनचालीस। वहीं खरगोन में यह आंकड़ा शतक बना रहा है। प्रदेश के 15 से ज़्यादा जिलों में 100 से ज़्यादा मरीज हैं। सरकारी आंकड़ों के अनुसार कुल 6000 मरीज डेंगू से जंग लड़ने को मजबूर हैं। कोरोना की तीसरी लहर की आशंका के बीच डेंगू से जंग काफी कठिन पड़ रही है। बुखार आने पर लोग अस्पताल जाने से बच रहे हैं। अस्पतालों तक केवल वे मरीज ही पहुंच पा रहे हैं जिनकी हालत बिगड़ती जा रही है, प्लेटलेट्स कम हो रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की माने तो प्रदेश में डेंगू से केवल पाँच मरीजों की मौत हुई है। स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि इस साल अब तक कुल तीस हजार तीन सौ दो मरीजों की डेंगू जांच की जा चुकी है। मरीजों को उचित इलाज दिया जा रहा है। पिछले महीने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह की अगुवाई में डेंगू से निपटने के लिए डेंगू जंग जनता के संग नाम से अभियान भी की शुरुआत भी की गई थी, जिसके तहत लोगों को उनके घरों और आसपास के इलाकों में साफ सफाई रखने की अपील की गई थी। लोगों के घरों में डेंगू का लार्वा पाए जाने पर जुर्माना लगाया जा रहा था। पानी रुकने वाले स्थानों में गंबूशिया मछली और नीम के तेल के छिड़काव की सलाह दी गई थी। कई इलाकों में डेंगू का लार्वा खाने वाली मछली की वितरण भी किया गया। शासन प्रशासन की लाख कोशिशों के बाद भी डेंगू मरीजों की संख्या में इजाफा इसी बात का संकेत है कि योजनाएं दिखावा मात्र रही हैं, उन्हें सख्ती से लागू नहीं किया जा रहा है, इसलिए डेंगू मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ती नजर आ रही है।